हाँ तो यार, तो आज की इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं Dragon Ball Super 2 के बारे में। आज की इस वीडियो में बेसिकली मैं करने वाला हूँ Dragon Ball Super 2 episode number 53 का रिव्यू। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले इस बात कर लेते हैं कि लास्ट एपिसोड में क्या हुआ था। तो आप सभी लोग को याद होगा, हम सबने देखा था ग्रेनोला का पास जुड़ा हुआ था सेयंस एंड फ्रीजा से। सेयंस ने ग्रेनोला के प्लेनेट पे अटैक किया था। ग्रेनोला को ये बात पता थी सेयंस तो बस एक जरिया है, जो असली मास्टरमाइंड है इस अटैक के पीछे वो है फ्रीजा। उन सेयंस में एक फेमिलियर फेस था जो कि था Bardock. Obviously Granolah Saiyans and Frieza से नफरत करता है, बट उसको लगता है फ्रीजा मर चुका है एंड सेयंस भी एक मीटियोर की वजह से खत्म हो चुके हैं। तो उसका क्या रिएक्शन होगा जब उसको पता पड़ेगा फ्रीजा भी, भी जिंदा है एंड कुछ सेयंस अभी भी जिंदा है। देन हमने देखा था परफेक्टेड यूआई गोकू अगेन अपनी ट्रेनिंग स्टार्ट कर देता है वीस के साथ, बट अभी भी गोकू वीस के सामने कुछ नहीं था। वीस उसको बताते हैं तुम मुझे फॉलो मत करो, मुझे कॉपी मत करो, अपना खुद का यूआई स्टाइल डेवलप करो। बीरस वेजिटा को बोलते हैं तेरे को यूआई सूट नहीं करती, कोई दिक्कत नहीं है, आजा मेरे पीछे, तेरे को मैं सिखाऊंगा the power of destruction. Hakai power क्या होती है, किसे कहते हैं डिस्ट्रक्शन पावर। अभी ग्रेनोला ओजी सेवन थ्री को लेके पहुंच जाता है हीटर्स कैंप में एंड आज के एपिसोड में हम लोग देखने वाले हैं हीटर्स का क्या प्लान है ओजी सेवन थ्री से एंड हीटर्स है कौन। अभी इस एपिसोड नंबर 53 स्टार्ट होता है ग्रेनोला से। ग्रेनोला ओजी सेवन थ्री को लेके जा रहा था हीटर्स कैंप में। बाहर दरवाजे पे उसको कुछ गार्ड्स मिलते हैं। एक गार्ड ग्रेनोला को देख के बोलता है अरे भाई ग्रेनोला क्या हाल है। देन वो ओजी सेवन थ्री को देखता है एंड बोलता है अरे ये वही लाइफ फॉर्म है ना जो एलेक को चाहिए थी, तूने इसको कहाँ से पकड़ा। ग्रेनोला गार्ड को कंप्लीटली इग्नोर करता है। गार्ड आगे बोलता है अरे भाई मैं तो बस इतना ही कह रहा था, तूने बहुत अच्छा काम किया है, क्यों ना मैं एलेक से बोले जाके कि हम दोनों ने इसको पकड़ा है और प्राइस आपस में बांट ले, प्लीज ना यार, तू तो मेरा इतना अच्छा दोस्त है। अभी वो गार्ड अपनी नजरें बनाता ओजी सेवन थ्री पे, ग्रेनोला उस पे एम करता है एंड बोलता है छूना भी मत वरना एलेक मुझे तेरी गर्दन उड़ाने के भी पैसे देगा। अभी वो गार्ड डर जाता है एंड बोलता है अरे अरे भाई मैं तो मजाक कर रहा था, मजाक भी नहीं समझता, आराम से जा अंदर, और हाँ आज की पार्टी तेरी तरफ से। अभी ग्रेनोला आ जाता है हीटर्स कैंप में। आप सभी को इनके नाम बता दूं, जो चेयर पे बैठा है वो है एलेक, जो मोटा सा है वो है ऑयल, एक है यहाँ पे फीमेल जिसका नाम है माकी एंड जो बचा वो है गैस। एलेक बोलता है ग्रेनोला क्या बात है, हम हमेशा तेरे पे भरोसा कर सकते हैं। बाकी को भी अभी हम लोग क्लोज से देखते हैं which is Oil, Maki and Gas. Elec बोलता है आगे ला इसे, मुझे इसको करीब से देखना है। ग्रेनोला फेंकता है ओजी सेवन थ्री को आगे एलेक के पास। एलेक सोचने लगता है क्या ये वही है जो उसने मंगाया था। एलेक ऑयल को बोलता है कंफर्म करने के लिए, ऑयल कंफर्म करके बता देता है यही है ओजी सेवन थ्री। एलेक बोलता है बहुत बढ़िया काम किया ग्रेनोला। ग्रेनोला रिप्लाई करता है मेरे पैसे। एलेक कहता है हाँ क्यों नहीं, माकी हमारे दोस्त को उसका इनाम तो दे दो। अभी माकी यहाँ पे अपनी कोई करेंसी टाइप ऑफ निकालती है एंड दे देती है उसको ग्रेनोला को। ग्रेनोला एलेक से पूछता है वैसे तो इसका करेगा क्या, तुझे भी उस कोची की तरह कोई आर्मी बनानी है? जिसपे एलेक हंस के रिप्लाई करता है मुझे नए बंदों की कोई जरूरत नहीं है, हम हीटर्स यहाँ पे कोई आर्मी नहीं चला रहे और किसी दिन हमें किसी और की ताकत की जरूरत पड़ी तो हम पैसा देके उस ताकत को ले आएंगे। इस यूनिवर्स में अगर पैसा तुम्हारे पास है तो तुम कुछ भी खरीद सकते हो। ग्रेनोला इस बात पे एग्री करता है, मैं भी इस बात पे एग्री करता हूँ। एलेक आगे बोलता है आर्मी बना के दूसरों पे डोमिनेट करना ये सब पहले हुआ करता था, आज के टाइम पे पावर पैसे और टेक्नोलॉजी पे निर्भर करती है। ग्रेनोला पूछता है टेक्नोलॉजी मतलब, जिसपे एलेक रिप्लाई करता है ये तो जिसको लेके आया ना वही है टेक्नोलॉजी। ग्रेनोला आगे बोलता है ऑल राइट, मुझे सबके बारे में ज्यादा नहीं पता, मुझे मेरा पैसा मिल गया और मेरे लिए यही मैटर करता है, मेरा अगला काम क्या है। एलेक इस बात पर रिप्लाई करता है आजकल यूनिवर्स में चीजें काफी जल्दी बदल रही हैं, तुम्हारे लिए अभी कोई काम नहीं है। अभी एलेक यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात बताता है, वैसे फ्रीजा को भी रिवाइव किया जा चुका है। ग्रेनोला शॉक्ड हो जाता है, वो वापस आ गया पर कैसे, जिसपे एलेक रिप्लाई करता है पता नहीं, पर हमारे बिजनेस के लिए बहुत बुरा हुआ, जो लोग डरते हैं डर के भागते हैं वो डील करने से कतराते हैं। ग्रेनोला तो बस यही सोच रहा था अभी अभी मैं उसको मार सकता हूँ, अभी मैं अपने लोगों की मौत का बदला ले सकता हूँ, कहाँ है फ्रीजा पता मुझे। एलेक स्माइल करके रिप्लाई करता है बदला लेगा, सोचना भी मत ग्रेनोला, फ्रीजा पहले से बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो चुका है, उसके सामने जाना मतलब आग से खेलना, तो उसके सामने नहीं टिक पाएगा। ग्रेनोला इस बात पर रिप्लाई करता है वो सब मैं देखूंगा, तू बस मुझे इतना बता वो फ्रीजा है कहाँ। ग्रेनोला यहाँ पे एलेक के पास जा रहा था, इतने में गैस आता है एंड ग्रेनोला पे अटैक कर देता है। ऑब्वियसली हीटर्स का सबसे पावरफुल बंदा ये गैस ही है, काफी अच्छी तरह से उसने ग्रेनोला पे अटैक किया। वैसे ग्रेनोला ने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि गैस उस पर अटैक करेगा, बट गैस काफी तेज था यहाँ पे एंड अभी ग्रेनोला उठने वाला होता है तो गैस उसको उठने भी नहीं देता। गैस ने यहाँ पे ग्रेनोला को जकड़ के रखा था। एलेक बोलता है तू सच में बहुत गर्म दिमाग का है ग्रेनोला, मैं जानता हूँ तू फ्रीजा से नफरत करता है, पर बदला टाइम लेके प्लानिंग के साथ लिया जाता है, सो चिल कर, अपने इस गुस्से को शांत कर, तब तक जब तक हम तेरी मदद के लिए तैयार नहीं होते। फ्रीजा हमारे रास्ते का भी कांटा है, समझ गया ना। ग्रेनोला रिप्लाई करता है हाँ मैं समझ गया। इस बात पे एलेक बोलता है जाने दे इसे गैस, ये हमारी पास समझ चुका है। ग्रेनोला भी उठता है, जो उसके पैसे वगैरह गिर गए थे, जो भी करेंसी थी उसको वापस समेटने लगता है। एलेक बोलता है अच्छा हुआ हमारे बीच अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, घर जा आराम कर, अपने गुस्से को शांत कर। ग्रेनोला कहता है ठीक है, अगर मेरे लिए कोई काम हो तो बता देना। बाकी यहाँ पे ग्रेनोला को गुड बाय बोलती है। ग्रेनोला यहाँ से चुपचाप जाने लगता है। इसी बात पे ओटमील पूछता है बताएगा ग्रेनोला ये क्या था, तूने एलेक को लास्ट वर्ड बोलने दिया, तेरे नेचर से ये काफी अलग था। ग्रेनोला यहाँ पे गुस्से में था, वो बोलता है वो कमीना फ्रीजा मेरे हाथों से मरेगा, मैं अपना बदला लेके रहूंगा। इस बात पे ओटमील कहता है वो सब ठीक है पर शांत रहे, पहले अर्निंग्स का मजा ले ले। ग्रेनोला भी यहाँ से चला जाता है। माकी बोलती है फ्रीजा का नाम सुनते ही इसके मन में आग लग गई, इसके मन में उसके लिए बहुत गुस्सा है। ऑयल पूछता है ओए एलेक तूने उसके सामने फ्रीजा का नाम ही क्यों लिया? एलेक इस बात पर रिप्लाई करता है हमारा दोस्त ग्रेनोला बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो गया है और ये बात उसके सर पे चढ़ गई है, हमारे लिए बहुत बड़ी दिक्कत होगी अगर वो तुझसे आगे निकल गया गैस। इस बात पे गैस बोलता है वो मुझे कभी नहीं हरा पाएगा। एलेक इस बात पे कहता है हाँ बिल्कुल, तू हमारी फैमिली की आन बान शान है। माकी बोलती है कैसे ज्यादा स्ट्रांग होना not possible. Alec इस बात पे बताता है हाँ पर फिर भी रिस्क को कम करना यूनिवर्स का रूल है, अगर ये फ्रीजा से लड़ने गया तो हमारे लिए फ्रीजा इसको खत्म करेगा। बाकी अभी समझ जाती है एलेक के प्लान को, कुछ ना करके भी यहाँ पे एलेक का ही फायदा था। एलेक बोलता है मैं रश बिल्कुल नहीं करूंगा, अभी मुझे देखना है इस चीज के अंदर क्या है। ऑयल इस बात पे बोलता है हाँ जल्दी इसको एनालाइज करूंगा। अभी एलेक यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट बात बोलता है, जल्दी हमें वो चीज मिल जाएगी जो हमें चाहिए, सूनो की एग्जैक्ट लोकेशन जिसको सब पता है। ग्रेनोला यहाँ पे अपने प्लेनेट सीरियल पे जा रहा होता है आराम करके। ओटमील उसको बताता है प्लेनेट सीरियल पे पहुंचने में दो दिन लगेंगे। ग्रेनोला रिप्लाई करता है ऑल राइट। अचानक से ग्रेनोला की स्पेसशिप पे अटैक हो जाता है। ग्रेनोला देखता है पीछे आ रहा था वही गार्ड सोशिरो, जो कि बोलता है पैसा दे दे वरना तेरी स्पेसशिप तो गई। ओटमील बता देता है ये सोशिरो है, उसने और उसके दोस्तों ने हम पे हमला किया है। ग्रेनोला भी लाइक अच्छा ये बात है, अभी इसकी एस्टेरॉइड पे खबर लेता हूँ। सोशिरो देखता है ग्रेनोला वहां के पास के एस्टेरॉइड पे लैंड हो जाता है। सोशिरो भी वहां पे जाके लैंड हो जाता है। सोशिरो उसके दोस्त बाहर आ जाते हैं अपनी स्पेसशिप से। सोशिरो बोलता है भागने का कोई फायदा नहीं है, अपना पैसा दे दे वरना तेरी तो ऐसी तैसी कर दूंगा मैं। ग्रेनोला रिप्लाई करता है हाँ क्यों नहीं, क्यों ना मैं तुझे अपनी आधी अर्निंग दे दूं और हम दोनों यहाँ से खुशी खुशी चले जाएं। सोशिरो इस बात पे कहता है यही तो मैं पहले बोल रहा था। अभी ग्रेनोला सोशिरो को शिप के अंदर बुलाता है। अभी सोशिरो उसके साथ ही जाते हैं शिप के अंदर। वो देखने लगते हैं ग्रेनोला कहाँ छुपा है, बट उनको पूरे स्पेसशिप में ग्रेनोला कहीं नहीं मिलता। सोशिरो बोलता है वहां चेक कर, यहाँ चेक कर, अबे कहाँ है ये, कहाँ है मेरा पैसा। फाइनली सोशिरो को एक चीज मिल जाती है अभी यहाँ पे स्पेसशिप में, जो कि था ओटमील, जो बोलता है पूरा हुआ तेरे लिए, ये तो बस मेरी आवाज थी। सोशिरो यहाँ पे समझ जाता है उसके साथ प्रैंक हो गया। अचानक से सोशिरो उसके बंदों पे स्टन गन से कोई अटैक करता है। सोशिरो के जितने बंदे थे उन सब पे स्टन गन लग जाती है। सोशिरो सोच रहा होता है कहाँ से अटैक कर रहा है ये। सोशिरो के अभी सारे दोस्त डाउन हो चुके थे। I don't know granola ने यहाँ पे सोशिरो को क्यों छोड़ा, वो चाहता तो सोशिरो को भी यहाँ पे खत्म कर सकता था। सोशिरो बोलता है क्या वो अपने गॉगल्स के बगैर भी अटैक कर सकता है। ओटमील यहाँ पे बताता है स्नाइपिंग के लिए उसे मेरी कोई जरूरत नहीं है, सिरिलियंस की राइट है स्नाइपिंग के लिए ही बनी होती है और ग्रेनोला की एबिलिटी बाकियों से अच्छी है। हम लोग देखते हैं ग्रेनोला काफी दूर से अटैक कर रहा था यहाँ पे सोशिरो पे। ग्रेनोला ने यहाँ पे अटैक लेके रखा था सोशिरो पे। ओटमील बताता है अगला अटैक स्टन गन का नहीं होगा, अगले अटैक में तेरी खोपड़ी गई। सोशिरो यहाँ पे डर जाता है, बोलता है हार मान ली मैंने, सॉरी सॉरी, ये रे मेरे पैसे, निकल रहा हूँ यहाँ पे, छोड़ दे मुझे। ग्रेनोला भी अपनी स्पेसशिप पे वापस आ जाता है एंड बोलता है चल अच्छा हुआ, प्रॉफिटेबल एनकाउंटर ही था आफ्टर ऑल। ओटमील यहाँ पे ग्रेनोला की तारीफ करते हुए बोलता है तेरी स्नाइपिंग का कोई जवाब ही नहीं है, पर ग्रेनोला बताता है हाँ पर मैंने एक टारगेट को मिस कर दिया था। ओटमील बोलता है पर फिर भी अच्छा था ना। इस बात पे ग्रेनोला करता है मेरे लिए नहीं, सही कहा था एलेक ने, मैं अभी भी इतना स्ट्रांग नहीं हूँ कि फ्रीजा को हरा सकूं। अपने लोगों की मौत का बदला लेने के लिए मुझे और ज्यादा स्ट्रांग होना होगा। कहानी आती है लॉर्ड बीरस के प्लेनेट पे, जहां पर ओरेकल फिश सोते सोते बोलती है यूनिवर्स का स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर जल्द ही आने वाला है। एपिसोड नंबर 53 यहाँ पे आके खत्म हो जाता है। कौन होने वाला है यूनिवर्स का स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर? क्या वो गोकू होगा, वेजिटा होगा, गैस होगा, ग्रेनोला होगा या फिर कोई और ही होगा? आज के एपिसोड में गोकू वेजिटा कोई नहीं था, बस ग्रेनोला था एंड हीटर्स थे। एंड हीटर्स को देख के आप सभी लोगों को अंदाजा हो ही गया होगा ये किसी के भी सगे नहीं है। आप सभी कमेंट करके बताइए आप सभी को एपिसोड कैसा लगा। That's it for today's guys, आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते अगली वीडियो में, till then be good guys.